Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हमारी सीरीज चल रही है midsummer night's dream की, इसमें हमने कल इसकी समरी कवर कर दी है। आज हम लोग इसकी कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट कोटेशन को पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप चैनल में नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखिए फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा ये होता है कि कोटेशन सबको लर्न करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उसी को हम इजी वे में english टू हिंदी उसको कन्वर्ट करके हम लोग, हम आपको बताएंगे कोटेशन के बारे में, जिससे आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से इजी वे में लर्न हो जाएं और आप एग्ज़ाम हॉल में जो भी कोटेशन आपसे पूछी जाए उनका आप राइट आंसर करके आएँ। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अब हम लोग क्लास को देरी न करते हुए हम लोग अपनी कोटेशन को पढ़ेंगे। तो हमारी आज की कोटेशन है midsummer night's dream की, जो कि एक कॉमेडी प्ले है। देख लेते हैं सबसे पहली कोटेशन हमारी क्या है। देखिए, O hell to close love by another's eye, O hell to close love by another's eye. यहाँ पे हर्मिया है, हर्मिया इस प्ले की हीरोइन है और उनके जो लीजेंडर है, लाइजेंडर, लाइजेंडर उनके प्रेमी हैं। तो हर्मिया अपने प्रेमी लाइजेंडर से ये वर्ड बोल रही हैं। क्या कह रही हैं कि क्योंकि उनके जो हर्मिया के पिता हैं उन्होंने उनकी शादी डेमेट्रियस से करवाने का विचार कर लिया है और उन्होंने तो वो बोल रही हैं उसके जो पिता ने जो चुनाव किया है उसके लिए जो डेमेट्रियस से हर्मिया की शादी करने का प्लान किया है वो उसके विरुद्ध हैं। वो ये कह रही हैं उसी के खिलाफ कि ओ हेल, ये क्या नरकी वेदना है कि जो प्रेमियों का चुनाव है वो किसी दूसरे के द्वारा चुनाव किया जाता है। ये तो वास्तव में कैसी वेदना है, नरकी वेदना है कि मतलब जैसे कि लोग जो पसंद करते हैं अपने लिए अपना प्रेमी, वो उनको ना मिल करके उनके पिता, क्योंकि उनका शादी किसी और से करवाना चाहते हैं डेमेट्रियस से, जो इसमें दूसरा कैरेक्टर है, तो वही बोलती हैं कि एक ऐसी नरकीय वेदना है कि प्रेमियों को जो चुनाव है वो किसी दूसरे के द्वारा चुनाव किया जाता है और ये तो वास्तव में कैसी वेदना है, नरकीय वेदना है। ये हर्मिया अपने प्रेमी लाइसेंडर से वर्ड बोल रहे हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट कोटेशन है, love looks not with the eyes but with the mind and therefore is winged Cupid. देखिए फ्रेंड, ये हेलेना कह रही हैं। हेलेना यहाँ पर जो उनकी फ्रेंड होती हैं हर्मिया की, वो ये बात बोल रही हैं, कहती हैं कि जो किसी भी वस्तु को वस्तु को दूसरे के रूप में निंदनीय दिखाई दे रही है, निंदनीय दिखाई दे रही है, मतलब बेकार दिखाई दे रही है, उसको हम प्रेम की अगर नज़र से देखें तो वस्तु उसका, उस वस्तु का आकर्षण उससे कई गुना बढ़ जाता है। ठीक है फ्रेंड, मतलब वो ये कह रहे हैं कि हम जिसको जिस नज़र से, नज़रिए से देखेंगे वो वस्तु वैसी ही दिखाई, अगर हम उसको गलत नज़रिए से देखेंगे तो वस्तु की जो आकर्षण होगा उतनी ही वो बेकार दिखाई देने लगेगी। अगर किसी वस्तु को हम अपनी अच्छी नज़रों से देखेंगे, प्रेम की भावना से देखेंगे, तो वो हमें वस्तु का आकर्षण कई गुना बढ़ता हुआ दिखाई देगा। ये बात हेलेना कह रही होती हैं। नेक्स्ट देख लीजिए कोटेशन हमारी, I will put a girdle round about the earth in the forty minutes. यहाँ पे जो पक हैं, जो ओबेरान जो यहाँ पे किंग हैं, फेरी के किंग हैं, उनका ये कौन है, सर्वेंट है पक, रॉबिन गुड फेलो के नाम से है और इसको पक भी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे पक कहते हैं कि चालीस, कि, किससे कह रहे हैं, ओबेरान अपने राजा से कह रहे हैं कि मैं चालीस मिनट में क्या कर सकता हूँ, इस पूरे पृथ्वी के चक्कर लगा सकता हूँ और उस चक्कर लगा के मैं शीघ्र ही वापस आपके पास आ जाऊँगा। ये बात कौन बोलते हैं, पक बोलते हैं। किससे, ओबेरान से बोलते हैं, जो कि किंग हैं पक के, फेरियों के किंग हैं। देखिए नेक्स्ट कोटेशन है, I me for aught that I could covered the course of true love never did run smooth. ये जो लाइजेंडर हैं, लाइजेंडर इसके हीरो हैं इस प्ले के, midsummer night's dream के, और हर्मिया इनकी हीरोइन है। ठीक है, तो ये लाइजेंडर हर्मिया से ये बात कह रहे होते हैं कि मेरे लिए दुख का कारण क्या है, मेरे लिए दुख का कारण कि वो सच्चा प्रेम कहानियाँ होती हैं कि वो, मतलब वो ये कह रहे हैं कि मेरे लिए जो सच का कारण ऐसा है कि जो किताबों में लिखी होती हैं प्रेम कहानियाँ, वो आपदित से कैसी होती हैं, परिपूर्ण होती हैं, जन्य या समाज से भिन्नता होती है, वह सच्चे प्रेम के मिलन का रास्ता कभी इजी नहीं होता। मतलब जो किताबों में ये बातें प्रेम की कहानियाँ लिखी होती हैं उसमें ये पता चल जाता है कि ये कोई ट्रुथ नहीं है, उसमें प्रेमी के जो मिलाप होता है उसके जो रास्ता होता है वह बहुत बहुत ज़्यादा इजी नहीं दिखाया जाता, हमेशा कैसा दिखाया जाता है, हमेशा कठिन दिखाया जाता है। यही लाइजेंडर हर्मिया को समझा रहे होते हैं क्योंकि उनके पिता हर्मिया की शादी किससे करवाना चाहते हैं? डायमेट्रियस से। तो इसीलिए वो दुखी होते हैं। तभी लाइजेंडर ये बात बोलते हैं कि किताबों में भी ऐसी कहानियाँ लिखी होती हैं कि कोई कहानी मतलब आपदित पूर्ण नहीं होती है, और जैसा कि उसमें दिखाया जाता है कि प्रेम का जो रास्ता होता है वो कभी इजी नहीं होता है। ये बात लाइजेंडर हर्मिया से कह रहे होते हैं। I hope friends आपको ये कोटेशन बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। तो देख लेते हैं नेक्स्ट कोटेशन है हमारे, bless thee bottom, bless thee thou art translated. अब देखिए यहाँ पे जो क्वींस हैं, क्वींस कहता है किससे? बॉटम से, क्योंकि ये जो क्वींस और बॉटम है ये जो शादी होने वाली होती है वहाँ के राजा थीसिस और हिपोलिटा की, तो उसमें एक प्ले करने वाले होते हैं, उसमें निक बॉटम एंड क्वींस ये अपना रोल प्ले करते हैं। तभी क्वींस कहते हैं बॉटम से, क्या कह रहे होते हैं? कहते हैं कि बॉटम तुम्हारा भगवान भला करे, तुम्हारा भगवान भला करे कि जो तुम हो वो परिवर्तित हो गए हो। ये कब कहते हैं कि जब वो बॉटम उस कौन सा सिर पहन लेता है, गधे का सिर पहन लेता है, कि भगवान तुम्हारा भला करे कि जब जैसे थे तुम पहले अब वैसे नहीं हो, अब तुम्हारा रूप कैसा हो गया है, परिवर्तित हो गया है। ये बात क्वींस बोलते हैं किससे? बॉटम से। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट कोटेशन देख लीजिए। The lunatic, the lover and the poet are of imagination all compact. The lunatic, the lover, देखिए इसमें जो थीसिस है, थीसिस कौन होते हैं? यहाँ के जो राजा होते हैं वो होते हैं थीसिस। तो वो ये बात बोल रहे होते हैं, इसमें पोएट ने ये बात कही है थीसिस के आधार पर कि ये जो लवर हैं वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं, ये जो लवर हैं वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं कि भगवान की जो देवी है, यहाँ पे जो क्यूपिड दिखाया गया है, ठीक है, उनको क्या बनाना है, कंपैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि ये जो भगवान की देवी है उससे ज़्यादा भी खूबसूरत हैं। ठीक है, यहाँ पे जो प्रेमी का इमेजिनेशन दिखाया गया है, प्रेमी को ऐसा बताया गया है, वैसा बताया गया है, यहाँ पे ये बताया गया है कि प्रेमी की जो सुंदरता होती है वो भगवान की सुंदरता से भी ज़्यादा मतलब कि बताया गया है। ठीक है फ्रेंड, कि मतलब उनका आकर्षण, उनका अट्रैक्शन इतना ज़्यादा होता है कि भगवान को की आकर्षण से भी ज़्यादा होता है। ठीक है फ्रेंड, देख लीजिए नेक्स्ट कोटेशन है हमारी, देखिए ओ मॉन्स्ट्रस, क्या है, O monstrous, O strange, O monstrous, O strange, we are haunted, pray masters, fly masters help. यहाँ पे क्विंस बोल रहे हैं किससे, देख लीजिए बॉटम जब गधे का सिर पहन लेता है तब क्विंस कहता है कि तुम कितने अरुचकर दिख रहे हो, तुम कितने अजीब दिख रहे हो, स्ट्रेंज मतलब तुम्हारा जो ये दृश्य है बड़ा अजीब है। शायद हमें, वो ये कहता है कि शायद हमें बुरी आत्माओं ने हमें घेर लिया है। कौन कहता है, क्विंस कहता है बॉटम से, ठीक है, कहता है शायद हमें बुरी आत्माओं ने घेर लिया है। तभी वो कहता है कि स्वामी यहाँ से भा-, भाग चलो। क्या कहता है कि स्वामी यहाँ से भाग चलो और यहाँ से भागने के बाद ताकि हमारी कोई हेल्प कर सके। मतलब वो, वो बहुत ज़्यादा बेकार दिख रहा है, उसकी शक्ल मतलब अच्छी नहीं दिख रही है बॉटम की, क्योंकि वो गधे का सिर पहने हुए। तभी क्विंस कहता है कि तुम कितने अ-, अरुचकर लग रहे हो, बिल्कुल ये बात सच है, और कितने तुम अजीब दिख रहे हो, शायद हमें बुरी आत्माओं ने हमें घेर लिया है। तब वो कहता है कि स्वामी यहाँ से भाग चलो और ताकि हमारी कोई यहाँ पे हेल्प कर सके। ये बात क्विंस कह रहा होता है बॉटम से। देखिए नेक्स्ट है बॉटम किससे कहता है अब, टिटानियस। क्या बात कहता है देख लीजिए, and yet to say truth's reason and love के टुगेदर now a days. अब देख लीजिए इसमें क्या है, देख लीजिए बॉटम कह रहा होता है टिटानिया से, देखिए क्या कह रहा होता है बॉटम कहता है कि और अगर सत्य बात कहूँ ना कि ये जो तर्क है, और अगर सत्य बात कहूँ ना, क्योंकि टिटानिया ये बॉटम कब कहता है, टिटानिया जब उसको उसके जो हस्बैंड होते हैं वो उसको जब वो फूलों वाला रस उसको उसकी आँखों में डाल देते हैं, जब वो जगती हैं तो सबसे पहले वो बॉटम को देखती हैं जो वो गधे का सिर पहने हुआ होता है, और टिटानिया उसको ये कहती हैं कि मैं तुमको बहुत चाहती हूँ, ठीक है, क्योंकि उस रस का यही होता है कि जो पहले को, पहले इंसान को देख लेंगे उसी को वो चाहने लगेंगे। तभी वो बॉटम कहता है कि अगर सत्य बात कहूँ ना, कि मतलब जब वो कहती है कि मैं तुम्हें चाहती हूँ, तो ये कहता है कि अगर सत्य बात कहूँ कि ये जो तुम्हारा तर्क है प्रेम व्यतीत मतलब कि व्यक्त करने का, तो वो अच्छा नहीं है। क्यों अच्छा नहीं है? क्योंकि ये जो विवेक और प्रेम होता है वो साथ कभी नहीं होता है। जब इंसान प्रेम में होता है तब उसका विवेक काम नहीं करता। मतलब वो ये कह रहा है कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, टिटेनिया से कह रहा होता है, क्योंकि वो ये कह रहा है कि तुमको भले ही मुझसे प्यार है, मेरे चेहरे से बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो तुम्हारा प्यार बिल्कुल सच है, क्योंकि प्यार जो होता है, जब इंसान प्रेम में होता है तब वो उसका जो माइंड होता है वो काम करना छोड़ देता है। मतलब प्रेम कैसा होता है, अंधा होता है। वही बात बॉटम टिटेनिया से कह रहे होते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये काफ़ी कॉमेडी प्ले है जिसमें बहुत मज़ा आने वाला होता है। ठीक है, क्योंकि वो सब मज़े ले रहे होते हैं पक एंड ओब्रायन। तो देख लीजिए, अब पक ओब्रायन से कहते हैं, Lord what fools these mortals be, Lord what fools these mortals be. क्या कहते हैं, पक कह रहा है, अरे परियों के राजा, अरे परियों के राजा जिसकी मानव है, मतलब जो मानव है उसको रस डालने में मैंने गलती कर दी है कि ओह मैं तो मूर्ख बन गया, मतलब मुझे जिसको रस डालना था उसको तो मैंने डाला नहीं, मैंने रस डालने में गलती कर दी है। और वो देखो कैसे प्रेम व्यक्त कर रहे हैं, है ना, उनको देखने में हमें क्या लग रहा है, मज़ा आ रहा है। ये जो नश्वर मानव है ना, वो देखो कितने मूर्ख होते हैं। ये बात कौन कह रहे होते हैं, पक कह रहे होते हैं ओबरान से, क्योंकि ओबरान को पता होता है कि इसने गलत डाल दिया है। और यहाँ पे डेमेट्रियस और जो लाइजेंडर होते हैं, दोनों अब किसको चाहने लगते हैं, हेलेना को, और हेलेना को दोनों अपना प्रेम व्यक्त कर रहे होते हैं। तभी ये बात पक बोलता है कि देखो राजा, देखिए मेरे मतलब कि राजा, परियों के राजा, जिस जो ये जो मानव है उनको रस डालने में मैंने गलती कर दी है। ये जो अपना दोनों प्रेम व्यक्त कर रहे हैं हेलेना को, उसको देखने में कितना मज़ा आ रहा है। और ये जो नश्वर मानव है ये कितने मूर्ख होते हैं, ये बात पक ओब्रायन से कह रहा होता है। ठीक है फ्रेंड, देख लेते हैं हम अगली कोटेशन को। And those things do best please me that do before preposterously. ये कह रहे होते हैं पक किससे, ओबरान से। अब देख लीजिए इसमें क्या कह रहे होते हैं, ओबरान कह रहा होता है किससे, पक से कि आवाज़ें सुनो हेलना और लाइजेंडर की, क्योंकि जब वो हेलना और लाइजेंडर और डिमेट्रियस एक दूसरे से जब आ, मतलब सुन रहे होते हैं, मतलब कि लाइजेंडर जब अपनी बातें हेलना को कह रहा होता है, जब उसके आंखों में रस पड़ जाता है तो वो अपना प्रेम व्यक्त कर रहा होता है, तभी वो कह रहा होता है देखो पक कि ये जैसे बातें कर रहे हैं, इनकी आवाज़ सुन करके कौन जग जाएगा? इनकी आवाज़ सुन सर, सुन करके यहाँ पे हर्मिया जो है अभी जग जाएगी, ठीक है, हाँ, मतलब सॉरी डिमेट्रियस जग जाएगा, क्योंकि हेलेना को वो कौन सा व्यक्त कर रहा है प्रेम, यहाँ पे लाइजेंडर व्यक्त कर रहा है, ठीक है, वो जाग जाएगा। तभी पक कहता है कि जब डिमेट्रियस जागेगा, जब वो डिमेट्रियस जागेगा तो हेलेना के प्रेम में पड़ जाएगा। जब डिमेट्रियस जागेगा तो हेलेना के प्रेम में पड़ जाएगा और ये देखकर मुझे बहुत खुशी होगी, जो कि उसका प्रेम बढ़ता हुआ दिखाई देगा। मतलब यहाँ पे ये बात हो रही होती है, ओबरान इससे इस लाइन के पहले ओबरान कह रहे होते हैं, जब वो डायम, वो क्या कहते हैं, हेलेना और क्या बोलते हैं उसको, लाइजेंडर को, दोनों आपस में जब अपना प्रेम व्यक्त कर रहे होते हैं हेलेना से, तो हेलेना लड़ रही होती है, गुस्सा रही होती है इस बात से। तभी वो कहता है कि ओबरान की देखना अभी ये जग जाएंगे। तभी पक कहता है कि अगर ये जग गए, अगर डिमेट्रियस जग गया तो सबसे पहले वो हेलेना को देखेगा और उससे वो प्रेम कर बैठेगा और उसका बढ़ता हुआ प्रेम मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है फ्रेंड, ये पक ओबरान से कह रहे होते हैं। नेक्स्ट कोटेशन देख लीजिए। I am amazed and know not what to say. I am amazed, मैं बहुत ज़्यादा क्या हूँ, बहुत ज़्यादा अचंभित हूँ। ये हर्मिया खुद से कह रही होती है कि मैं बहुत ज़्यादा अचंभित हूँ। क्यों अचंभित है? क्योंकि जो हेलेना है, जो, जो उनका प्रेमी लाइजेंडर था, अब वो अपना प्रेम किससे मतलब करने लगा है, हेलेना से प्रेम करने लगा। तभी इस बात से वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो हेलेना से लड़ रही होती है कि तुमने मेरे पति को छीन लिया है, मेरे प्यार को मुझसे छीन लिया है, ठीक है। और तो वो ये कहती है कि ठीक है, मैंने अब तुम्हारे पति को नहीं छी-, छीना है, तुम मुझसे लड़ाई नहीं करो, जितना तुम ज़्यादा मुझसे लड़ाई करने में समय बिताओगे उतना ही जल्दी मैं यहाँ से भाग जाऊँगी। और इतना कह के वो वहाँ से चली जाती है। तब हर्मिया अपने आप कह रही होती है कि अपने प्रेम को ल-, लेकर के झगड़ा कर रही थी, मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मुझे खुद ही नहीं पता कि अब मैं क्या कहूँ। और तब वह भी वहाँ से चली जाती है। मैं बहुत ज़्यादा अमेज्ड हूँ, मैं बहुत ज़्यादा अचंभित हूँ इस बात से कि लाइजेंडर कैसे उसको चाहने लगा। ठीक है, चलिए फ्रेंड नेक्स्ट कोटेशन देख लेते हैं। Cupid is a knavish lad, Cupid is a knavish lad, these to make poor females mad. Cupid is a knavish lad, these to make poor females mad. अब यहाँ पे पक अपने आप से बात कर रहा होता है। देखिए क्या कह रहा है। पक कहता है कि ये जो तीन कैरेक्टर मुझे दिखाई दे रहे हैं, कौन-कौन, लाइजेंडर, हेलेना और डिमेट्रियस, यहाँ पे एक कैरेक्टर और आ जाए, कौन किसकी बात कर रहे हैं, हर्मिया के, तभी वहाँ पे हर्मिया आ जाती है। तब वो कहता है कि ये जो क्यूपिड किसके लिए कहा गया है, कामदेव के लिए। क्यूपिड किसके लिए कहा गया है, कामदेव के लिए। कामदेव हमारे देवता होते हैं, तो उन्हीं के लिए बात कही गई है कि ये जो कामदेव हैं, ये कामदेव कैसे हैं, ये एक शरारती देवता हैं। कैसे देवता हैं, शरारती या धूर्त देवता हैं। जो अभागी महिलाएं होती हैं उनको क्या कर देता है, ये पागल बना देता है। जो अभागी महिलाएं होती हैं उनको क्या कर देता है, ये पागल बना देता है। ये कामदेव कैसे हैं, कैसे देवता है, शरारती देवता है। ये बात वो अपने आप से बोल रहा होता है पक। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए आज के हमारे लास्ट कोटेशन है, देख लीजिए। I have an exposition of sleep come upon me. ये बॉटम कह रहे होते हैं टिटानिया से। देखिए क्या कह रहे होते हैं, टिटानिया जब कहती है कि मेरे पास एक ऐसी परी है, मेरे पास एक ऐसी परी है जो गिलहरी के घोंसले को क्या करके मतलब तलाश करेगी और उस और वहाँ से तुम्हारे लिए बहुत ताज़े अखरोट लेके आएगी। ठीक है, तभी बॉटम कहता है कि मुझे इन अखरोट की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तुम मुझे अगर एक मुट्ठी भर मटर मिल जा दो दे दोगे तो मैं उनसे अपना पेट भर लूँगा, ठीक है, खा लूँगा। तभी कहता है बॉटम कि अपने इस विवो मतलब कि अपने इस विवेक से कह दो, मतलब अपने इन सेविकाओं से भी कह दो कि मुझे परेशान ना करें क्योंकि मैं सोने जा रहा हूँ, मुझे नींद आ रही है। ठीक है, क्योंकि वो उतनी समय वो किसके प्रेम में होती है, बॉटम के, क्योंकि उनके आंखों में वो रस पड़ा होता है। तभी वो कहती हैं कि तुम भूखे हो, ऐसा करो मेरे पास एक परी है, मतलब कैसी वो गिलहरी के घोंसले से आपको अखरोट के फल लेके आएगी, ताज़े फल लेके आएगी और आपको दे देगी ताकि आपकी भूख मिट जाएगी। तभी बॉटम कहता है कि मुझे उन अखरोट की ज़रूरत नहीं है, अगर मुझे एक मुट्ठी भर मटर मिल जाए तो मैं उनको खा के अपना पेट भर लूँगा और अपने इन सेविकाओं से भी कह दो कि मुझे बार-बार परेशान ना करें और मुझे नींद आ रही है और मैं अब सोने जा रहा हूँ। ये बात बॉटम टिटानिया से कह रहे होते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड कैसी लगी ये कोटेशन आपको the midsummer night's dream की? तो I hope friend आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये कोटेशन अच्छी लगी तो अपना फीडबैक ज़रूर दें, कैसी लगी कोटेशन। ठीक है, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। ठीक है फ्रेंड, चलिए थैंक यू सो मच.